हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपसे बात करने वाले हैं ICAR exam से रिलेटेड जानकारी की। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। हम आज आपसे जो जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है आपका एग्जाम पैटर्न, ठीक है, आपका सिलेबस क्या होगा, आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स तैयार रखना है ICAR के लिए आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो क्वेश्चन पेपर कितने मार्क्स का आएगा, माइनस मार्किंग किस पैटर्न की होगी, पेपर ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा, पेपर की डेट क्या होगी, ठीक है, पेपर में आपको कौन कौन से सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस करना होगा। तो इन सारी चीज़ों को ए टू जेड शुरुआत से लेकर अंत तक ICAR की संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो यदि आप पहली बार हमारे चैनल के साथ जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा बच्चों। तो तो आइए चलते हैं और देखते हैं वीडियो को स्टेप बाय स्टेप। तो बच्चों मोड जो होगा आपका वो होगा ऑनलाइन, मतलब पेपर आपका कैसा होगा बच्चों, तो पेपर होगा आपका भैया ऑनलाइन मोड पे पेपर होगा। किस मोड पे पेपर होगा? ऑनलाइन पेपर होगा। पेपर कितने घंटे का होगा? तो भाई पेपर होगा दो घंटे तीस मिनट का, मतलब एक सौ पचास मिनट का पेपर होगा। ढाई घंटे पेपर होगा, मतलब एक सौ पचास मिनट आपको पेपर में मिलेंगे और एक सौ पचास ही आपको क्या मिलेंगे बच्चों, प्रश्न मिलेंगे, मतलब एक सौ पचास ही आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। टोटल कितने क्वेश्चन होंगे? एक सौ पचास क्वेश्चन। टाइम भी आपको एक सौ पचास मिनट का मिलेगा, मतलब एक क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है एक मिनट के अंदर। याद रखेंगे, एक मिनट के अंदर आपको कितने क्वेश्चन सॉल्व करना है, एक क्वेश्चन सॉल्व करना है। इस पर्पस से क्वेश्चन सेट किया जाएंगे कि आपको एक मिनट के अंदर बन जाए। टाइप ऑफ क्वेश्चन कैसे आएंगे? सारे के सारे क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव होंगे, मतलब एम सी क्यूज होंगे, जिसे हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, वस्तुनिष्ठ प्रश्न कहते हैं। कैसा कहते हैं बच्चों? वस्तुनिष्ठ पूरा आपका पेपर होगा। लैंग्वेज कौन सी होगी? तो भाई पेपर आपका हिंदी में भी आएगा, इंग्लिश में भी आएगा, ठीक है। यदि आप यूजी से हैं तो यूजी मतलब यदि आप ट्वेल्थ पास आउट हैं और आप, ठीक है, कॉलेज के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा। यदि आप हिंदी वाले तो आप हिंदी से सॉल्व कीजिए, इंग्लिश वाले रहेंगे तो इंग्लिश से सॉल्व कीजिएगा। लेकिन यदि आप पीजी वाले भी हैं और यदि आप जे आर एफ और एस आर एफ की तैयारी कर रहे हैं या मास्टर डिग्री की तैयारी कर रहे हैं तो आपका पेपर फिर सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में आएगा। टोटल मार्क्स की यदि हम बात करें बच्चों तो टोटल जो पेपर होगा वो होगा आपका छह सौ नंबर का, छह सौ नंबर का क्वेश्चन, और आपका आपको पता भी कि डेढ़ सौ क्वेश्चन आ रहे हैं तो एक क्वेश्चन आपका चार नंबर का हो जाएगा। एक क्वेश्चन में कितने नंबर मिलेंगे? एक क्वेश्चन सही करने पे चार नंबर मिलेंगे। वहीं यदि बात करेंगे एक क्वेश्चन यदि गलत हो जाए तो एक नंबर कट जाएंगे। एक नंबर क्या हो जाएंगे बच्चों? कट जाएंगे। सही क्वेश्चन करने पर चार नंबर, एक गलत क्वेश्चन यदि कर दिए आपने, गलत हो गया क्वेश्चन तो एक नंबर आपके कट जाएंगे। इस बात का विशेष ध्यान देंगे। अब ICAR का फॉर्म कौन कौन भर सकता है? तो बच्चों ICAR का फॉर्म भर सकते हैं ट्वेल्थ पास सभी स्टूडेंट जो किससे बिलोंग करते हैं, जो ठीक है, पी सी बी से बिलोंग करते हैं, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, मतलब बायोलॉजी वाले सब्जेक्ट वाले बच्चे भर सकते हैं। पी सी एम वाले भर सकते हैं, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, मतलब मैथ्स स्ट्रीम से बच्चे भर सकते हैं। जिनका गणित संकाय था, जिनका बायो संकाय था, वो दोनों बच्चे भर सकते हैं। एग्रीकल्चर वाले बच्चे भर सकते हैं इसमें, ठीक है, एग्रीकल्चर वाले बच्चे भी भरते हैं। और होम साइंस जिन बच्चों का है वो बच्चे भी ICAR के एग्जाम में, ठीक है, फॉर्म फिल कर सकते हैं और अपेयर हो सकते हैं। याद रखेंगे, तो चारों स्ट्रीम के बच्चे भर सकते हैं, बायो, मैथ्स, एग्रीकल्चर और होम साइंस वाले बच्चे भर सकते हैं। अब यदि हम बात करेंगे बच्चों, यदि आप किससे हैं, बायोलॉजी से, तो आपको क्या क्या पेपर में पूछा जाएगा, तो भाई आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी आएंगी। सभी सब्जेक्ट आपके पचास पचास नंबर के रहेंगे, ठीक है, मतलब पचास पचास क्वेश्चन आएंगे। मान के चलिए यहाँ पर चार नंबर का एक क्वेश्चन है, तो टोटल कितने नंबर का क्वेश्चन, दो सौ नंबर का। यहाँ भी चार नंबर का एक क्वेश्चन है, तो टोटल कितने नंबर के क्वेश्चन हो गए, दो सौ नंबर हो गए आपके। और यहाँ भी आपको चार नंबर का एक क्वेश्चन है तो दो सौ, तो टोटल पेपर आपका छह सौ इस तरीके से होगा। मतलब हर स्ट्रीम से यदि आप बिलोंग कर रहे हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री यदि आप मैथ से कर रहे हैं तब भी पचास पचास क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चन है सभी सब्जेक्ट से, प्रत्येक सब्जेक्ट से आपको पचास पचास क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेंगे। यदि आप वहीं एग्रीकल्चर से हैं तो फिजिक्स केमिस्ट्री और आपको एग्रीकल्चर पूछा जाएगा। फिजिक्स आपको पचास नंबर की आएगी, जो जिसका लेवल थोड़ा सा आपका टफ रहेगा। केमिस्ट्री भी आपको पचास क्वेश्चन आएंगे और एग्रीकल्चर भी आपको पचास क्वेश्चन आएंगे, लेकिन थोड़ा सा इनका जो लेवल रहेगा वो थोड़ा हाई लेवल रहेगा, ठीक है। एग्रीकल्चर का लेवल तो ठीक रहेगा, लेकिन फिजिक्स और केमिस्ट्री का लेवल थोड़ा सा आपको, ठीक है, हाई देखने को मिलेगा। और हम बताएंगे कि आपके सिलेबस क्या क्या होने वाले हैं। तो बच्चों यदि आप ICAR की तैयारी करते हैं तो आपको कौन कौन से कोर्स करने को मिलेंगे, तो बच्चों आपको बीएससी एग्रीकल्चर, ठीक है, ऑनर्स मिलेगा, बीएससी हॉर्टिकल्चर मिलेगा, आपको बीएससी, ठीक है, फिशरीज साइंस मिलेगा, मतलब बीएफएससी मिलेगा, ठीक है, आपको बीएससी फॉरेस्ट्री करने को मिलेगा, आपको बीएससी कम्युनिटी साइंस करने को मिलेगा, फूड एंड न्यूट्रिशन एंड, ठीक है, डाइजेस्टिव आपको देखने को मिलेगा, आप बीएससी आपको, ठीक है, आपको क्या देखने को मिलेगा, सर्जिकल करने को मिलेगा आपको, ठीक है, बीटेक एग्रीकल्चर से जो इंजीनियरिंग होती है वो आपको करने को मिलेगा, बीटेक डेयरी टेक्नोलॉजी मिलेगा आपको करने को, और बीटेक फूड टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगा, और बीटेक बायोटेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलेंगे। तो इतने सारे कोर्सेज आप कर सकते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। अब हम कौन कौन से कर सकते हैं, तो भाई ये जो कोर्स आप देख रहे हो, जैसे आप ये वाला कोर्स देख रहे हो, ये किसके लिए है बच्चों, हमारे ये मैथ्स बायो वाले बच्चों के लिए हो जाते हैं हमारे, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी से बायो कर सकते हैं, एग्रीकल्चर वाले जो इंजीनियरिंग है वो बीटेक कर सकते हैं बच्चे। बाकी सभी सब्जेक्ट जो हैं वो हमारे कौन भर सकते हैं बच्चों, ठीक है, एग्रीकल्चर वाले भर सकते हैं। और ये हो गया फूड टेक्नोलॉजी से, इसमें ठीक है होम साइंस वाले कर सकते हैं, ठीक है, डेयरी टेक्नोलॉजी कर सकते हैं वो लोग, न्यूट्रिशन वाले से कर सकते हैं। तो इसमें सभी के आ, आपको देखने को मिल जाएंगे, याद रखेंगे आप लोग। अब इसके बाद में बच्चों यदि आप फॉर्म फिल करते हैं तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स तैयार रखना होगा वो देखिए। वही आपको आधार कार्ड या पासपोर्ट साइज जो, ठीक है, आपका पासपोर्ट यदि है तो, हालांकि आपका बच्चों का पासपोर्ट नहीं होता तो आधार कार्ड आपके पास में है, बैंक अकाउंट नंबर है, पैन नंबर यदि है या वोटर आईडी है तो वो भी कर सकते हैं, तो आधार कार्ड तो आपके पास में है।
मोबाइल नंबर चाहिए, ईमेल आईडी चाहिए आपको, ठीक है, मोबाइल नंबर के साथ में ईमेल आईडी चाहिए होगी, आपकी एक लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए, ठीक है, वो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आपके सिग्नेचर लगेंगे आपको और आपका थंब इंप्रेशन लगेगा, ठीक है। मेल का जो रहेगा बच्चों वो लेफ्ट लेफ्ट रहता है, फीमेल का जो रहता है वो राइट थंब रहता है। बैंक अकाउंट यदि आपका है तो वो भी लगेगा बच्चों आपको, ठीक है। आपका सर्टिफिकेट, आप ट्वेल्थ पास आउट हैं या नहीं है, कैटेगरी आपकी S T S C O B C क्या है वो भी लगेगा। सर्टिफिकेट लगेंगे आपकी ई वी एस से हैं यदि आप, ठीक है, तो या फिर आपका प्रूफ, ठीक है, डोमिसाइल स्टेट मतलब आप कहाँ के रहने वाले हैं, स्थायी निवासी जिसको हम लोग मूल निवासी प्रमाण पत्र बोलते हैं, ठीक है। पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट यदि आपके पास में तो वो भी लग जाएगा बच्चों आपको। तो जितने सर्टिफिकेट आपके पास में सब बना के रखिए। यदि आप पेपर देने जाते हैं तो आपको आधार कार्ड साथ में लेकर जाना पड़ेगा बच्चों, या ड्राइविंग लाइसेंस या पैन कार्ड ओरिजिनल लेकर जाना पड़ता है। यदि आप आधार कार्ड ले जा रहे हैं तो आधार कार्ड की फोटोकॉपी भी चलेगी, नहीं तो यदि आप बाकी आधार कार्ड नहीं लेकर जा पा रहे हैं फॉर्म पेपर देने तो आपको पासपोर्ट साइज फोटो ये सारी चीज़ें ओरिजिनल लेकर जाना होगा पेपर में बैठने के लिए। अब यदि हम बात करें बच्चों की आपको फीस कितनी लगती है, तो बच्चों जनरल और ओ बी सी वालों के लिए साढ़े सात सौ रुपये फीस होती है। यहीं पर बात करें एस टी एस सी या पी डब्ल्यू डी वालों के लिए साढ़े तीन सौ पचहत्तर रुपये लगती है, तीन सौ पचहत्तर थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ लगती है, याद रखेंगे। यदि आप पी जी से कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन यदि कर रहे हैं तो आपको ग्यारह सौ रुपये लगेगी general O B C, S T S C वालों को पाँच सौ रुपये लगेगा बच्चों, याद रखेंगे। यदि आप, ठीक है, पी एच डी करना चाहते हैं, ठीक है, यदि आप पी एच डी करना चाहते हैं तो अठारह सौ रुपये आपको जनरल ओ बी सी और एस टी एस सी वालों को नौ सौ रुपये के आसपास लगते हैं, और जो नेट कैफे वाला दस से बीस रुपये चार्ज करता है वो आपको अलग। अब यदि हम बात करेंगे बच्चों आपको सेंटर कौन कौन से मिलेंगे, तो सेंटर आप देख सकते हैं, ये पूरी लिस्ट है, ठीक है, ये सारे सेंटर आपको देखने को मिलेंगे। तो आप सेंटर नोट कर सकते हैं, देख सकते हैं आपको कौन कौन से सेंटर इसमें अवेलेबल हैं। अच्छे से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सेंटर जो भी सेंटर आपको फिल करना है आप अपने स्टेट के हिसाब से, ठीक है, अपने ज़िले के हिसाब से सेंटर को। बच्चों ये रहा हमारा आज का वीडियो। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बच्चों सिलेबस के साथ में स्टेप बाय स्टेप कि कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ना है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और जल्द ही मिलने वाले हैं हम एक नए वीडियो के साथ में जिसमें हम फुली डिस्कस करेंगे आपका क्या सिलेबस होगा, कौन कौन से टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे और कुछ पुराने प्रीवियस ईयर पेपरों के साथ में। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। ओके बच्चों, बाय बाय।